तो नाने के लिए आपको चाहिए होगा half teaspoon नमक, half teaspoon instant coffee, half teaspoon baking soda, half teaspoon baking powder, 212 gram मैदा या फिर half cup plus six tablespoon. इसके लावा आपको चाहिए होगा six tablespoon cocoa powder और एक कप चीनी. इसके लावा आपको चाहिए होगा एक चाथ हाई कप तेल, one teaspoon vanilla essence, एक अदद अंडा, आधा कप पानी जिसको क्या 40 सेकंड्स माइक्रोवेव में गरम करेंगे और आधा कप दूद इसके इलावा आप इस तरह का कोई भी ढखकन ले लें विस्किट के डबों में जो होता है या पिर छोटे साइज का बेकिंग पैन या स्टील की कटोरी ले लीजिए आठ हिंच के बेकिंग पैन को ओईल से या बटर से स्प्रे करें और पार्श्मन पेपर या बटर पेपर जो भी आप कहते हैं उसको लगा दीजे सबसे पहले केक बनाने के लिए प्रेशर कुकर का जो ढखकन है उसका आप वेट हटा देंगे और क्योंकि इसके अंदर लिक्विड नहीं होगा तो वेट आप हटा देंगे प्लस इसका रबर का जो रिंग है उसको आप लगा रहने देंगे और ये जो फिल्टर है इसको भी आप रिमूव कर देंगे अब प्रेशर कुकर में एक कप नमक अच्छे से बिचा दें ये इसको बर्न होने से बचाएगा और अब आपने इसको कवर करके 15 मिनट प्री हीट करना है पहले के 5 मिनट आप इसको मीडियम आज पे प्री हीट करेंगे और बाद में 10 मिनट आप इसकी फ्लेम को लो पे कर बल्कुल अब ड्राइ इंग्रीडियंट्स को आप चान लेंगे तो सबसे पहले डाले मैदा इसके बाद आप एड करेंगे कोको पाउडर नमक बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर अब इसको अच्छे से चान लें इसके बाद आप इसमें चीनी भी शामिल कर दें अब इन तमाम चीजों को अच्छे से मिक्स कर लें और एक साइट पे रख दें अब जो आदा कब पानी था उसको मैंने 40 सेकंड के लिए माइक्रोवेव में गरम किया है अब इसमें हाफ टी स्पून इंस्टन काफी एड़ करके इसको अच्छे से मिक्स कर लें अब जो मिक्स्टर पहले से त्यार कर लिया था उसमें शामिल करें तेल विनिला एसेंस अंडा फुल फैट मिल्क यानि के दूद और अब आप इसको बीट कर लें स्लो स्पीड पे अब दो हिस्सों में आप ये काफी का पानी एड़ करते जाएंगे और इसको स्लो स्पीड पे बीट कर लेंगे ताकि मिक्स्टर अच्छे से बिलकुल कमबाइन हो जाएंगे और ये जो काफी मिक्स्टर है ये डालने से केक का फ्लेवर बहुत जबरदस्त आता है आप लोग ज़रूर ट्राय करें और जो प्रिवियसली भी जो मैंने चॉकलेट केक से खाया है उसमें भी आप होट वाटर में वन टीस्पून काफी एड़ कर सकते हैं अब इस बैटर को पैन में डाल दें पैन में डालके आप इसको थोड़ा सा टैप करें ताके जो एर बबल्स हैं वो निकल जाएं या तो इसको पहले 5 मेनिट मीडियum फ्लैम पे बेख करना है और इसके बाद आपने इसको 30-35 मेनिट बिल्कुल लो फ्लैम पे बेख करना था यह गास स्टोव के लिए और जिनका एलेक्ट्रिक स्टोव है वो इसको 50 से 60 मिनट के लिए बेक करेंगे मेरे पास चूके बिजली का स्टोव है तो इसलिए तकरीबन 50 मिनट्स में ये बेक हो गया है और आप देख सकते हैं कि बिलकुल पर्फेक्टली केड जो है वो डन हो गया है और ये देखें हाथ लगाने से ही पता चल रहा है कि कितना सौफ्ट और स्पंजी है जब पैन थोड़ा ठंडा हो जाए तो आप केक को निकाल लें और इसका बटर पेपर रिमूव करके आप इस केक को कम्प्लीटली ठंडा कर लें और ये सब कर लेने के बाद मैं आपको नेक्स टेप में बताऊंगी कि अब इस केक को एसेंबल किस तरह से करना है केक बनाने के लिए आपको चाहिए होगा शुगर सीरप इसके लावा केक जो अभी बेक किया है उसको आप सेंटर में से कट कर लेंगे और इसके लावा क्रीमी चॉकलेट फ्रॉस्टिंग ये मैं आप लोगों को सिखा चुकी हूँ आप मेरे चैनल पर जाएं वहाँ आपको इसकी रेसिपी मिल जाएगी तो सबसे पहले 10 इंच का केक बोर्ड लेके उसके उपर थोड़ी सी चॉकलेट फ्रॉस्टिंग लगाके आप पहली लेर को रख दें शुगर सीरप डालें अच्छे से अब आप इसके उपर चॉकलेट फ्रॉस्टिंग डालें जितनी आप पसंद करते हैं कामिया जादा वो आप अपने मताबिक इस पर एड़ करें और उसको आप स्पैचुला की हेल्प से फैला लें अब इसके उपर सेकिंड लेयर रख दें अब चॉकलेट फ्रॉस्टिंग एड़ करें और अच्छे से पूरे केक को आप इस फ्रॉस्टिंग से कवर कर दें मैं बहुत जादा केक को फैंसी नहीं करूंगी बिकरस आई नो कि ये फ्रॉस्टिंग और केक ऐसे ही खाने में बहुत मज़ेका होगा तो जस्ट इसको प्लेन रख रही हूँ मैं बलकुल आप चाहें तो इसको डेकुरेट भी कर सकते हैं तो लीजे बहुत ही मज़ेदार सॉफ्ट और सुपर मॉइस्ट चॉकलेट केक तयार है आप लोग इस रेसिपी को जरूर ट्राइ करें इन्शालला आप लोगो पसंद आएगी और रिजल्ट इसका बहुत जबरदस्ट आया है तो अवन के बगएर भी आप इस केक को प्रेशर कुकर में बना सकते हैं बलके स्पांच केक, चॉकलेट केक, रेड वेलवट केक इस तरह के जितने भी केक हैं उनको आप प्रेशर कुकर में बना सकते हैं मुझे फीड़बैक जरूर दें और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं और मेरी रेसिपीस अच्छी लगती हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कीजे अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज के साथ शेयर कीजे और मुझे दौाओं में याद रखिए अल्ला हाफिज